जय Shri Krishna friends, welcome to Rupa the kitchen. मैं हूं पूनम और आज बनाएंगे रेसिपी में गवार की फली से एक छोटी सी सब्जी है, जिसे हमें ना तो तड़का लगाना ना फ्राई करना, कुछ नहीं करना है। और ये राजस्थान की फेमस रेसिपी में से एक है गवार की, जिसको बोलते हैं लूण धूणी भी आप बोल सकते हो, यानी कि जो धुआं लगा के बनाया जाता है ना, ये वही वैसे ही बनाने वाली हूँ। तो ये बहुत ही आपको मतलब बहुत अच्छा लगेगा, वीडियो ज़रूर देखिएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा इसको। छोटी मोटी सब्जी है ये, गवार की फली की बहुत अच्छी रेसिपी है। और साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। गंवार की फलियां ले लिए और उनको आगे और पीछे के जो मुंह होते हैं ना, इसके डंठल होते हैं, इनको काट लेंगे, हटा लेंगे। तो आपके पास छोटी या बड़ी या फिर जैसी भी गंवार फली हो, आप उसी से बना बना सकते हैं। तो ये बड़ी बड़ी मिली है मुझे, मैं इसी से बना रही हूँ। और अगर आप बड़ी लग रही है तो मैं इसको ऐसे बॉईल करूँगी। आप इसके दो टुकड़े कर ले, इस तरह से छोटा भी छोटा कर ले या फिर छोटी आपको मिल जाए तो वो कैसे भी आप देख ले, पर गंवार की फली से बना के ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। तो अब इसको पानी में उबालेंगे। तो पानी रख दिया था मैंने, ये पानी जो है बॉईल हो गया, तो इसके अंदर फलियां डाल देंगे। और अब साथ में डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून करीबन मैंने नमक डाला है यहाँ पे। और ये बहुत ही जल्दी, क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट है, कच्ची कच्ची है ना फलियां, तो जल्दी से ये देखिए ये बॉईल हो गई है। और इसको जो है पानी निकाल लेंगे। और यहाँ आठ दस किलो मैंने लहसुन ली थी, उसको छिलके और जो है खरल में इसको कूट लिया था और दरदरा करके इसमें जो है मिला लेंगे। और अगर आप फ्रेंड लहसुन नहीं खाते हो तो इस टाइम पर आप हींग लगा लें, थोड़ी सी हींग डाल दें इसमें चुटकी भर के। और अभी डालेंगे बस मिर्ची इसके अंदर। और तो मिर्ची भी कम या ज़्यादा अब आपके हिसाब से ले ले, अगर कम खाते हो थोड़ा सा कम लगा ले, और लहसुन नहीं खाते हो तो हींग डाल दे। और अब थोड़ा सा टेस्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग अपन नमक भी डालेंगे, पहले भी डाला है उबलने में, तो थोड़ा सा और स्वाद अनुसार नमक भी डालेंगे। बस नमक और मिर्ची लगा ली। और ये देखिए बहुत ही झटपट बन जाएगी भी। और यहाँ पे जो लाए कंडा है, मतलब अंगीरा जो गाय के गोबर से जो कंडा बनता है, जिससे अपन धुआं वगैरह लगाते हैं, घर में धूप करते हैं, ये वही है। तो यहाँ पे गर्म हो रहा है, उसको रख दिया है। तब तक इधर क्या करेंगे, जिस किसी भी बर्तन में अपने बनाई है ना गंवार की फली, तो रेसिपी है जो उसके अंदर थोड़ा सा इस तरह से जगह करके कटोरी फिट करेंगे। इसके अंदर ऐसी छोटी सी कटोरी जो इसके अंदर अच्छे से फिट हो जाए, और एक प्लेट रखेंगे साथ में साइड में फटाफट ढकने के लिए, जो इस पर अच्छे से आ जाए, धुआं नहीं निकले बाहर, ऐसा इसको बनाएंगे। अब इसके ऊपर जो है वो अंगीरा रखा है कंडा और उसके ऊपर थोड़ा सा घी और घी के ऊपर जीरा, यहाँ पे जीरा डालेंगे और फटाफट से इसको ढक देंगे। और अगर जैसे मैंने बताया लहसुन आप नहीं खाते हो तो पहले हींग थोड़ी डाल ले और थोड़ी सी हींग अभी जब जीरा डाला है ना तब जीरे के ऊपर थोड़ी सी हींग और आप डाल तो हींग और जीरे का जो है इसके अंदर धुआं आएगा, बहुत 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 ही देखो बहुत अच्छी खुशबू आती है और बहुत अच्छी लगता है। तो देखिए अपन ने कुछ भी नहीं किया है, बस इसको उबाला है और ये बहुत ही टेस्ट बहुत लगती है फ्रेंड्स। तो एक बार छोटी सी सब्जी गंवार की फली की आप ज़रूर से बनाएं, बहुत ही फेमस है इधर राजस्थान में। और ये तैयार है फ्रेंड्स, ये देखिए आप ज़रूर ट्राई करें। और आज का आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, लाइक भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा, बहुत अच्छी है रेसिपी। और जय श्री कृष्णा।